स्वागत है आपका Focus On Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लाई हूँ जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हेल्प करेगा। क्या कुछ है खास, चलिए नजर डालते हैं। आज 31 अगस्त 2020 है और हमारे लिए क्या खास है उस पर हम ध्यान दें। किस राज्य में प्रतीक्षा नामक पहल समुद्री एम्बुलेंस योजना की शुरुआत की गई है? तो कहाँ पे किया गया है? केरल में। केरल में कुछ अन्य मैरीन एम्बुलेंस को भी तैयार किया गया जिसका नाम क्या है? प्रत्याशा, प्रत्याशुआ और करुणिया, ये नाम याद रखिएगा। साथ ही साथ केरल और किस लिए न्यूज में रहा? केरल जो है वो तीन इंडेक्स में टॉप पर है। किस पे? हेल्थ इंडेक्स, एजुकेशन इंडेक्स और एसडीजी इंडेक्स। साथ ही साथ केरल में ही पोल्ट्री फार्म केंद्र बनाया जा रहा है और यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र की स्थापना की जा रही है, ठीक है। और साथ ही साथ दूसरा ग्लोबल सिटी के रूप में केरल के कोची को डेवलप किया जा रहा है। तो ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसे आप जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे लिए कि किस राज्य में कोविड नाइन्टीन के दौर, दौरान रोबोट जाफीरा का प्रयोग किया गया है? तो जाफीरा क्या है आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, तो याद रखिएगा एक रोबोट है जो कि तमिलनाडु में यूज किया गया है। तो तमिलनाडु हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है कि तमिलनाडु जो है वो कौन सी इंडेक्स में टॉप पर है? तो ये भी तीन इंडेक्स पे टॉप पर है। किसमें? इनोवेशन इंडेक्स पे यानी नवाचार में, मछली उत्पादन में और अभी हाल ही में नीति आयोग द्वारा जो मुद्रा योजना निकाली गई थी तो उसमें महिलाओं को लोन देने के लिए सबसे ज्यादा जो अच्छा कार्य किया वो किसने किया है? तमिलनाडु ने किया है। तमिलनाडु में ही हल्दी अनुसंधान संस्था की स्थापना की जा रही है और आरबीआई ने एक रिपोर्ट निकाली थी जिसमें उन्होंने कहा कि सबसे ज्यादा जो बाजार कर्ज लोन लिया जाता है वो भी कहाँ लिया जाता, कौन से राज्य से लिया जाता है? तमिलनाडु से। ये भी पॉइंट आप याद रखिएगा तमिलनाडु में। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि किस देश ने eat out to help out नामक योजना की शुरुआत की है? तो ये किसने किया है? यूनाइटेड किंगडम ने, ठीक है, यानी ब्रिटेन ने। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि भारत सरकार किस देश के साथ नया व्यापार मार्ग खोल रहा है? तो हम किसके साथ खोल रहे हैं? बांग्लादेश के साथ हम नया व्यापार मार्ग खोल रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे लिए कि किसने नेशनल जीआईएस से संचालित भूमि बैंक सिस्टम की शुरुआत की है? तो ये किसने शुरुआत की है? तो ये वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा शुरुआत किया गया। तो ये मंत्रालय किसके पास है? पीयूष गोयल जी के पास है, ये पॉइंट याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट कि पिकोडी कॉम द्वारा तैयार औसतन मजदूरी की वैश्विक रैंकिंग के अनुसार प्रति माह औसत वेतन के मामले में 106 देशों के बीच भारत की क्या स्थिति रही है? तो भारत कितने रैंक पे है? 72 रैंक पे है, ये याद रखिएगा, क्योंकि अभी कोविड की वजह से बहुत प्रॉब्लम हो रही है तो ये रैंकिंग जो है, अगर इस तरह से कोई संस्था निकालती है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसमें टॉप टेन कंट्रीज़ हैं, ठीक है? मतलब टॉप जो शीर्ष पर रहे हैं वो Denmark, Singapore, Australia, Qatar, Norway, Hong Kong और आपका आइलैंड, ये जो है ये टॉप पर हैं। दूसरे नंबर पे कौन है? लग्जमबर्ग, और तीसरे नंबर पे कौन है आपका? यूएसए। ये पॉइंट याद रखिएगा, हो सकता है एग्ज़ाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सके। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे लिए कि IT मंत्री कौन है? रवि शंकर प्रसाद ने अगली पीढ़ी की स्टार्टअप चैलेंज प्रतियोगिता लॉन्च की। तो इसका नाम क्या है इस प्रतियोगिता का? मतलब जो चैलेंज प्रतियोगिता लॉन्च की है तो उसका नाम है चुनौती। ये याद रखिएगा, हो सकता है पूछे कि चुनौती क्या है, तो चुनौती क्या है? यह स्टार्टअप चैलेंज प्रतियोगिता है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे लिए कि किस कंपनी ने थर्टी फाइव देशों में स्कूल इंटरनेट कनेक्टिविटी को मैप करने के लिए यूनिसेफ के साथ 223 तक भागीदारी की है। तो किसके साथ की है? कौन कौन है? यह इस इरिस्को इरिस्को इरिस्कोसन, ठीक है, इरिस्कोसन जो है कंपनी, उन्होंने किया है यूनिसेफ के साथ। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ है आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइए, क्योंकि हमने अपने सीरीज में इसको कवर अप किया हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे लिए कि संस्कृति मंत्रालय ने ए एस आई यानी भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण सर्किल के नए क्षेत्र की घोषणा की। तो कितने नए क्षेत्र हैं? सात नए क्षेत्र हैं, जो कि MP, Tamil Nadu, UP, Karnataka, West Bengal और गुजरात में है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे लिए कि पीएम ईजीपी यानी प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम 2020 के तहत कितनी परियोजनाओं को स्वीकृति में वृद्धि हुई है? तो कितनी वृद्धि हो गई? 44 परसेंट की वृद्धि हुई है, ये पॉइंट याद रखिएगा। तो ये जो प्रोग्राम है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, ये कब शुरुआत किया गया? ये 2008 में शुरुआत किया गया, ये पॉइंट याद रखिएगा। और ये संचालित किसके द्वारा होता है? तो ये केवी केवीआईसी के द्वारा संचालित होता है, यानी आपका कृषि और कृषि उद्योग खाद्य मंत्रालय द्वारा ये संचालित किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि ट्रांसजेंडर समुदाय की सबसे बड़ी जनसंख्या किस राज्य में रहती है? तो ये पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है कभी, क्योंकि अभी हाल ही में केंद्र कैबिनेट मंत्री ने gender national gender person council की स्थापना की है। तो हमारे भारत में भी जो जेंडर समुदाय है, है उनकी जनसंख्या है तो उनकी जनसंख्या के अनुसार से सबसे ज्यादा जो जनसंख्या रहती है वो कहाँ पे रहती है? यूपी में रहती है। यूपी तो ऐसे ही हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी योजनाओं को संचालित किया गया, जैसे कि आपका श्रम बाल विद्या योजना, हल्बर रोड बनाया जा रहा है। अभी कोविड नाइन्टीन को काउंटर करने के लिए टीम इलेवन बनाया गया। वर्च यूपी ऐसा देश राज्य बन गया जो कि वर्चुअली अदालत कंडक्ट कराया। प्रवासी राहत मित्र है यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है। फर्स्ट क्या है और यहाँ पे प्लाज्मा थेरेपी हॉस्पिटल पहली बनाई गई है कि नहीं, और साथ ही साथ यहाँ पे एक आपका N R I unit portal भी शुरुआत किया गया और यहाँ पे वल्चर कंजर्वेशन बनाया जा रहा है। ईटानगर में क्या ईटानगर में लॉयन ब्रीडिंग सेंटर बनाया जा रहा है और आपका जियोलॉजिकल नेशनल पार्क जो कि नवाब वाजिद अली के पास में वहां पे भी बनाया जा रहा है। और अगर यूपी में सबसे ज्यादा ट्रांसजेंडर वो है जनसंख्या है तो ये भी याद रखिएगा, इसी से लिंक जोड़ लीजिए कि यहाँ पे ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय की स्थापना भी की जा रही है। अभी हाल ही में हमने न्यूज में ये भी देखा कि यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय आपका रानी लक्ष्मीबाई कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना झांसी में की गई है, तो ये भी पॉइंट आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्या है कि देखो अपना देश सीरीज के तहत पचासवां वेबिनार का आयोजन किया गया। तो इसका शीर्षक क्या है ये याद रखिए, क्योंकि ये कौन सा नंबर का हो गया, पचासवां। इसका टाइटल था cultural heritage of Hyderabad. Hyderabad की स्थापना किसने की थी, तो ये पॉइंट याद रखिए, ये क्या है, कौन है, मोहम्मद कुली कुतुब शाह द्वारा फिफ्टीन नाइन्टी वन में। ये पॉइंट याद रखिएगा। आज जो हम मैप को डिस्कस कर रहे हैं वो है इजराइल। जिस कंट्री को हम डिस्कस कर रहे हैं वो है आपकी इजराइल। इजराइल कंट्री जो है वो कौन-कौन से देशों से अपनी बॉर्डर शेयर करती है, तो वो उत्तर में आपकी लेबनान कंट्री से बॉर्डर शेयर करती है, सीरिया से बॉर्डर शेयर करती है, जॉर्डन से बॉर्डर शेयर करती है और साथ ही साथ इजिप्ट से भी बॉर्डर शेयर करती है। जो इजराइल कंट्री है वह अपनी सीमा जो है वो भूमध्य सागर से भी शेयर करती है, ये पॉइंट आप याद रखिएगा। साथ ही साथ ये वेस्ट बैंक से भी अपनी बॉर्डर शेयर करती है। ये सीरिया और इजराइल के बीच में एक लेक पड़ता है, यानी झील है, जिसका नाम क्या है? टिबरिस झील है। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। साथ ही साथ इजराइल और आपके सीरिया के बीच में गोल्डन हाइट्स के बारे में भी पूछा जाता है। गोल्डन हाइट्स एक प्लेस है यहाँ पे, ठीक है, गोल्डन हाइट्स जो डिस्प्यूटेड है। और साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि जॉर्डन के साथ जब ये बॉर्डर शेयर करती है तो यहाँ पे एक जॉर्डन रिवर बहती है, यानी जॉर्डन नदी, जो एक नेचुरल बाउंड्री बनाती है जॉर्डन और इजराइल के बीच में। साथ ही साथ हम ये भी देखते हैं कि जॉर्डन और इजराइल के बीच में ही डेड सी यानी मृत सागर पाया जाता है। मृत सागर के बारे में क्या जानते हैं आप? कि मृत सागर के बारे में यह जानते हैं यह बहुत ही लवणीय सागर है। इसका जो पानी है बहुत ही सबसे खारा पानी है। तो खारे पानी की वजह से इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इस वाटर की, और इस वजह से ये वाटर में वाटर में अगर कोई व्यक्ति डूबेगा नहीं, कभी नहीं डूब सकता। और इसकी कैपिटल क्या है? तो जेरूसलम इसकी कैपिटल है। ये पॉइंट याद रखिएगा। इसके दो इम्पोर्टेंट शहर हैं, एक है आपका तेल अवीव। तेल अवीव एक ऐसा इम्पोर्टेंट शहर है जहाँ पे बहुत सारी एम्बेसी बसी हुई हैं, और साथ ही साथ इस एम्बेसी के साथ ही साथ यहाँ पे बहुत सारे अच्छी कंपनियों के हेडक्वार्टर्स भी हैं। और नेक्स्ट है आपका हाइफा। हाइफा शहर इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि हाइफा शहर में ही बैटल ऑफ हाइफा हुआ था और 2018 में बैटल ऑफ हाइफा के 100 साल पूरे हो गए। ये पॉइंट याद रखिएगा। और इसी वजह से हाइफा शहर बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में रहा था। और हम क्या देखते हैं कि गाजा पट्टी, गाजा पट्टी भी एक डिस्प्यूटेड एरिया है, ठीक है, और ये भी अपनी बॉर्डर शेयर करता है किसके साथ? भूमध्य सागर के साथ। और हम क्या देखते हैं जॉर्डन के बारे में, सॉरी इजराइल के बारे में, कि यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? तो इसके यहाँ के प्रेसिडेंट हैं आपके रिवियन रेविलिन, यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? तो वे बेंजामिन नेतन्याहू यहाँ के पीएम हैं। और यहाँ की लेजिस्लेटिव बॉडी क्या है? लेजिस्लेटिव बॉडी जो यानी संसद का नाम क्या है, ये काफी एग्जाम में पूछा जाता है, पूछा गया है। उसका नाम क्या है? नेसेट इसकी लेजिस्लेटिव बॉडी है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। I hope आपको ये पॉइंट पसंद आएंगे। इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you aspirant.